sd rajenglish में आपका दोबारा से स्वागत है। इसके पहले हमने एक वीडियो डाली है Stative verb और Action verb की, दोनों में अंतर क्या है वो बताने के लिए, उसी की ये एक्सरसाइज है। अब वो हमने आपको थियरी बता दी बता दी थी, अब उसकी ये एक्सरसाइज मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा। यहाँ आपके जो रहे सहे डाउट्स होंगे वो सब सारे क्लियर हो जाएंगे। चलिए एक एक क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं। अब जैसे Sachin is playing cricket in the ground. अब यहाँ जो हमको हमने उसमें क्या बताया था कि आपको ये देखना है सब्जेक्ट इसका क्या है। सब्जेक्ट कोई काम कर रहा है, हाँ, तो सचिन का बॉडी मूवमेंट की यहाँ ज़रूरत पड़ेगी। ये जो सचिन जब ये खेलेंगे तो इस प्लेइंग में इनको बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो जब बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ेगी तो यहाँ वर्ब आपकी एक्शन वाली है। तो इसमें ऑप्शन नंबर टू आपका सही है। इसमें सिर्फ आपको इतना ध्यान देना है कि सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट है, सेंटेंस का जो सब्जेक्ट है, क्या उसको बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत है या बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत नहीं है। बस इतनी इतनी चीज़ों को आपको ध्यान देना है बस। I believe on his state statements. अब इसमें आपको क्या करना है, बिलीव। तो बिलीव एक वर्ब जो है ये मानसिक क्रिया है, इसमें बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत ज़रूरत नहीं है, तो ये आपकी Stative verb यहाँ। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं। Right now my brother is watching TV in the living room. तो वॉच वर्ब क्या होती है? वॉच वर्ब का मतलब होता है इंटेंशन बना के देखना। तो आप यहाँ जब वॉच करेंगे तो जाहिर सी बात है आपकी आँख खुली रहेगी, आप जो है कुछ में जो है पलकों में कुछ आप बॉडी मूवमेंट देंगे, तो यहाँ बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ रही है। तो इसमें क्या है, ये आपकी Action verb है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ही इज़ टीचिंग मी। तो ये टीचिंग करने में भी आपको जो है बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ भी ये वर्ब आपकी Action verb आ गई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ही इज़ ए टीचर. तो इनको टीचर बने रहने में किसी भी बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ जो आपकी जो इज वर्ब है, इज वर्ब आपकी कौन सी वर्ब है, ये वर्ब आपकी Stative verb है। अब ही इज़ ए गार्डनर. अब ये भी एक अवस्था है, यहाँ इज इज से ये इज वर्ब एक अवस्था बता रही है। हमको कैसे पता चला, तो जो ये ही महोदय हैं, ही महोदय यहाँ कोई बॉडी मूवमेंट नहीं कर रहे हैं, तो बॉडी मूवमेंट नहीं कर रहे हैं तो ये वर्ब आपकी Stative verb ही होगी। नेक्स्ट सेंटेंस है he is watering the plants. अब यहाँ वाटरिंग करने में आपको बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, तो जाहिर सी बात है ये वर्ब आपकी Action verb है। नेक्स्ट सेंटेंस है आपका I am reading novel. तो जब आप नावल रीड करेंगे तो वहाँ पे भी आपको जो है कहने का मतलब रीडिंग में भी आप इंटेंशन बना के रीडिंग करेंगे तो आपकी आंखें खुली रहेंगी, आंखों के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, तो बॉडी मूवमेंट की यहाँ ज़रूरत है। तो जब बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत है तो ये वर्ब आपकी Action verb हो जाएगी। अब जैसे नेक्स्ट सेंटेंस है this novel is very interesting. तो ये जो इज वर्ब है इस नावल की एक अवस्था बता रही है, नावल की बता रहा है, और यहाँ को कोई बॉडी मूवमेंट वूवमेंट नहीं है। तो ये वर्ब यहाँ पे जो इज यूज हुई है ये आपकी क्या है, ये आपकी Stative verb है। अब यहाँ देखो I am hungry I want to eat my favourite recipe. तो अब यहाँ पे यहाँ पे एम वर्ब आपसे पूछा गया है, एम वर्ब, तो ये एम वर्ब जाहिर सी बात है आपकी Stative verb है। वांट्स, वांट्स मतलब चाहना, ये वर्ब भी आपकी क्या कहने का मतलब मानसिक क्रिया वाली है। ये वर्ब में आपको मतलब कहने का मतलब कोई बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत नहीं, तो ये भी, ये वर्ब भी आपकी कौन सी होगी, ये भी Stative होगी। अब जो ये ईट वर्ब है, ये कैसी वर्ब है, ये आपकी Action verb है। तो यहाँ जितनी वर्ब यूज हुई हैं मैंने सबके बारे में आपको बताया। ये पहली वर्ब Stative verb है, क्वेश्चन में आपसे यही पूछा गया है, तो क्वेश्चन में जो पूछना है हमको आंसर भी उसी के अकॉर्डिंग टू करना है। तो लेकिन अब ये जो चीज़ें दी गई हैं तो हमको उन पर भी थोड़ा एलाबोरेशन देना था, इसलिए हमने सबको बताया। तो एम आपकी Stative verb है, वांट आपकी एक्स, वांट भी आपकी Stative verb है, और जो ये टू ईट है ये आपका क्या है, ये भले ही इन्फिनिटिव है लेकिन इन्फिनिटिव भी वर्ब से ही बनता है। तो यहाँ आप ये पता चला कि ये भी Action verb है, इसको करने में, ईट करने में बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। अब यहाँ नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, my sister likes traditional dishes a lot. तो यहाँ जो लाइक वर्ब है ये भी एक मानसिक क्रिया वाली ही वर्ब है, आपको यहाँ पे इसको जो है Stative ही मानना पड़ेगा। It is a beautiful day today, तो जो यहाँ इज वर्ब है ये भी एक अवस्था बताने वाली ही वर्ब है, इसमें इट को कोई बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये क्या है, वैसे इट आपका निर्जीव चीज़ है, तो यहाँ पे वैसे भी तो इट जब निर्जीव है तो इट कोई काम नहीं करेगा। Is verb वैसे लिंकिंग वर्ब है, यहाँ ये सिर्फ आपका क्या कराएगी, स्टेट ही शो कर रही है, तो इस वर्ब को आप Stative verb बोलेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, kids are playing in the snow. अब यहाँ प्लेइंग ये वर्ब आपकी क्या है, ये वर्ब एक जो है Action verb है, एक्शन बता रहा है, तो यहाँ पे ये Action verb है। अब यहाँ पे देखना ये क्वेश्चन आपको समझने वाला है, my dog Tom is tasting the food I cooked. अब इसमें वर्ब जो है, वर्ब एक आपका ये टेस्टिंग है, अब इसको यहाँ पे पूछा गया, तो टेस्टिंग का मतलब क्या होता है, टेस्ट का मतलब होता है स्वाद आना, अब एक मतलब होता है स्वाद लेना। अब जैसे मैं बोलूँ दही से खट्टा स्वाद आता है, तो ये वर्ब जो स्वाद आने का सेंस होगा उसको भी टेस्ट लिया, लिया जो है, टेस्ट उसको बोला जाता है। जैसे हनी टेस्ट स्वीट, तो यहाँ सेंटेंस का मीनिंग ये निकलेगा हनी का स्वाद मीठा होता है। तो यहाँ हनी कोई फिजिकल मूवमेंट नहीं कर रहा है, तो इसमें क्या होगा, इसमें वर्ब Stative हो जाएगी। अब यहाँ टेस्ट वर्ब का दो मतलब होता है, स्वाद आना और स्वाद लेना। तो यहाँ जब स्वाद लेने का मतलब होगा, कोई चखेगा तो जाहिर सी बात है उसमें बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, आपकी बड़ी वाली जीभ लप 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 करेगी, बॉडी मूवमेंट हुआ, तो जब बॉडी मूवमेंट हुआ तो ये वर्ब आपकी एक्शन वाली है। कुक्ड यहाँ दूसरी वर्ब दी गई है, इसमें भी बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है।
ये देखिए क्वेश्चन बड़ा अच्छा है यहाँ पे, अरेबियन परफ्यूम्स स्मेल्स। तो इस स्मेल का मतलब होता है महक आना, अरेबियन परफ्यूम से महक आती है। तो जब महक आना तो ये नेचुरल किसी चीज़ का गुण है, इसमें किसी भी बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत नहीं हो रही है, यहाँ कोई भी एक्शन नहीं है, यहाँ स्टेट के बारे में बताया गया है। अब जैसे मैं बोलूँ I am smelling the rose, तो यहाँ जो स्मेल का मीनिंग निकल रहा है मैं गुलाब को सूंघ रहा हूँ, यहाँ मतलब हो गया महक लेना। तो जब महक लेना, आप महक लेंगे तो जाहिर सी बात है आप अपना नाक फूल पे रखेंगे, खींचेंगे, इनहेलिंग करेंगे, तो उसमें बॉडी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो स्मेल की दो मीनिंग होती है, एक होता है महक लेना, एक होता है महक आना। तो जब अब महक लेने के सेंस में होगा तब तो वो Action verb हो जाएगी, जब महक आने के सेंस में होगा तो फिर वो आपकी स्टेट हो जाएगी। और यहाँ क्या है, महक आना मतलब अरेबियन परफ्यूम से मीठी महक आती है, तो ये मीठी महक आती है, इसमें अरेबियन परफ्यूम को किसी भी बॉडी मूवमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ ये आप देखेंगे ये जो है निर्जीव टाइप का सब्जेक्ट भी है, तो इसमें जब आप नह जो है महक लेंगे तो जाहिर सी बात है आप गुलाब के फूल पर अपनी नाक वाक गड़ाएंगे, उसमें नाक वाक अपनी चुआ देंगे गुलाब के फूल पर धीरे से, तो ये वर्ब आपकी Stative verb हो जाएगी। अब एक इसमें एक देखिए, एक कविता जी हैं, ये सोफ़ा पर सो रही हैं। तो जब सोएंगे तो जाहिर सी बात है सोने में, हालांकि सोने में बॉडी मूवमेंट बहुत ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन ये स्लीपिंग वर्ब आपका जो है इसमें सोना भी एक जो है शारीरिक क्रिया ही माना जाता है, मानसिक क्रिया नहीं है। तो यहाँ पे एक या आपके जो है इसको Action verb मानेंगे। अच्छा, एक कुछ है, ज़्यादातर नब्बे परसेंट जो है आपकी जो Stative verb होती हैं उनका कंटिन्यूअस में यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन ये सत्य त्रिकाल सत्य नहीं है। कहने का मतलब ये बोलो कि हंड्रेड परसेंट ये करेक्ट है तो हंड्रेड परसेंट ये नहीं है। कुछ वर्ब आपकी Stative verb हैं, उनका यूज आप कंटिन्यूअस में करते हैं। मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ, उसमें मैं इन सब सारी चीज़ों पे चर्चा करूँगा कि कब Stative verb Stative होते हुए भी हम उनका कंटिन्यूअस में यूज़ करते हैं। और ज़्यादातर जो है Stative verb वो कंटिन्यूअस टेंस में यूज़ नहीं होती है, वो गिनी चुनी वर्ब हैं, गिनी चुनी कंडीशन पर ही उनका यूज़ होता है। तो इस वीडियो में हम इसको यहीं तक रखते हैं। हमको पूरी उम्मीद है कि आप Stative verb और Action verb का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ गए होंगे। और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसकी डिटेल स्टडी पे आता हूँ। तब तक के लिए अलविदा और अच्छा वाला थैंक्स।